हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हम लोग Myopia के बारे में देख चुके थे। इस वीडियो में आगे देखते हैं। क्विकली एक बार Myopia को रिवाइज कर लेते हैं आगे चलने से पहले, क्योंकि Myopia और Hypermetropia दो जो आईज के डिफेक्ट है दोनों बिल्कुल सिमिलर है। सिमिलर बोलो नहीं, एक्चुअली ऑपोजिट है। चलो एक बार देखते हैं, ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। Myopia हमने बताया था क्या, इसका दूसरा नाम है नियर साइटेडनेस। नजदीक की चीजें देख सकते हैं, नियर साइटेडनेस, नजदीक की चीजें आराम से देख सकते हैं, दूर की चीजें नहीं देख सकते। किताब पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कोई दूर से आ रहा है उसको नहीं पहचान पाएंगे। बड़ी अजीब बात है, लेकिन ऐसा होता है। कई लोगों का चश्मा ऐसा रहता है कि चश्मा पहनकर दिन भर काम करते हैं, लेकिन कुछ कहना, पढ़ना पड़े, लिखना पड़े तो चश्मा उतारना पड़ता है। इसको हम लोग बोलते हैं Myopia या नियर साइटेडनेस। नजदीक की चीजें साफ साफ दिखती हैं। ऐसा क्यों होता है? पिछले वीडियो में देख चुके हैं हम लोग। A person with this defect has far point nearer than infinity. Far point सबसे दूर जिसकी चीज देख सकता है, ये इंफिनिटी तक नहीं देख सकता, उससे नजदीक की चीज देख सकता है, कुछ एक मीटर तक देख सकता है, बहुत ज्यादा दूर नहीं देख सकते। In a myopic eye, the image of a distant object is formed in front of the retina. Focus, infinity से जब लाइट रेस आती थी तो उसका इमेज कहाँ बनता था? फोकस पे। और वो फोकस कहाँ पे लाई करता था? रेटिना के ऊपर। देखो पिक्चर में, इन एक नॉर्मल आई में, नॉर्मल आई में क्या होता था? देखो ये तो मायोपिक आई का दिखा है डायग्राम। नॉर्मल आई में क्या होता है, ये इन्फिनिटी से जब लाइट आती है तो ऑब्जेक्ट आईज के लेंस जो है इसको लाइट्स को कन्वर्ज करके रेटिना पे इमेज बनाते हैं और रेटिना पर ही फोकस होता है। लेकिन Myopia होने के बाद क्या होता है, इन्फिनिटी की ऑब्जेक्ट का इन्फिनिटी पे जब ऑब्जेक्ट होती है तो उसकी इमेज फोकस पे नहीं बन पाती है। इन्फिनिटी से नजदीक किसी पॉइंट पे ऑब्जेक्ट है तभी इमेज फोकस पे बनेगी। ओ से अगर ज्यादा दूर चली गई ऑब्जेक्ट, ओ से आगे बढ़ गई यदि ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी की तरफ, तो क्या होगा, इमेज नजदीक बन जाएगी, रेटिना पे नहीं बनेगी। तो दो कारण हो सकते हैं। क्या कारण हो सकता है? एक तो ये हो सकता है कि आई लेंस का फोकस, फोकल लेंथ कम हो गया है, या दूसरा कारण ये हो सकता है कि ये आई बॉल का जो लेंथ है, यह लेंथ यही ज्यादा हो गया। दो कारण हो सकते हैं। <clears throat> दोनों में जो भी कारण हो, एक यदि कॉन्केव लेंस लगा दिया गया, कॉन्केव लेंस यदि लगा दिया गया तो लेंस के रिफ्रैक्शन की वजह से इमेज सही जगह पे बन जाती है।
ठीक है, कॉन्केव लेंस क्या करता है, इन्फिनिटी से आने वाली लाइट्स को कुछ इस तरह से डाइवर्ज करता है कि लगेगा ऑब्जेक्ट किसी एक पॉइंट से आ रही है, फोकस पॉइंट से आ रही है। तो क्यों होता है ये? दो कारण बताए हमने। Excessive curvature of eye lens, eye lens बहुत थिक हो चुका है, फोकस उसका कम हो चुका है, फोकल लेंथ बहुत कम हो चुका है, या elongation of the eyeball, eye lens और रेटिना के बीच का डिस्टेंस बढ़ गया है, है ना। तो इस लेंस का, आई लेंस से रेटिना की इमेज, रेटिना का डिस्टेंस जो है वो फोकल लेंथ से ज्यादा हो गया है। It can be corrected by using suitable concave lens. Concave lens of suitable power will bring the image back on the retina. यहाँ तक हम लोग पिछले वीडियो में देख चुके थे। अब आगे चलते हैं Hypermetropia। अब ये Myopia से बिल्कुल ऑपोजिट होता है। Hypermetropia ये दूसरे तरह का आई डिफेक्ट है जो कि ग्लासेस से करेक्ट कर सकते हैं। आईज की बीमारियों के बारे में बात नहीं कर रहे हम लोग, आईज में ऐसी प्रॉब्लम्स की बात कर रहे हैं जो फिजिक्स के कॉन्सेप्ट्स को लगा के सुधारे जा सकते हैं। तो क्या है Hypermetropia? Myopia था नियर साइटेडनेस, Hypermetropia इसका उल्टा है, फार साइटेडनेस। दूर की चीजें साफ दिख रही है, कोई दूर से आ रहा है उसको आराम से पहचान लेंगे लोग, लेकिन किताब पढ़ने के लिए चश्मा चाहिए। तो ऐसे लोग जिनको ये Hypermetropia का प्रॉब्लम होता है, ये लोग चश्मा तभी इस्तेमाल करते हैं जब कोई बुक पढ़नी होती है, न्यूज़पेपर पढ़ना होता है, या कोई नज़दीक में रख करके किसी चीज़ को हाथ में लेकर के उसे बहुत ध्यान से देख करके कुछ महीनी काम करना होता है। क्या सेम बात है, दूर की चीज़ों को आराम से देख सकता है Hypermetropia का पेशेंट, लेकिन नज़दीक वाली चीज़ों को नहीं देख सकता है। इसका मतलब क्या है? सेम चीज़ को देखो एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग नियर पॉइंट और फार पॉइंट के टर्म्स में। आइस में एक नियर पॉइंट होता था सबसे नज़दीक जहाँ की चीज़ों को देखा जा सकता है, और एक फार पॉइंट होता था सबसे दूर जहाँ की चीज़ों को देखा जा सकता है। अब ये Hypermetropia में फार साइटेडनेस है, दूर की चीज़ें तो देख सकते हैं आराम से, नज़दीक की चीज़ों को देखने में प्रॉब्लम है। तो नज़दीक वाला जो नियर पॉइंट था उसमें कुछ चेंजेस हुआ है, क्या चेंज होगा? वो थोड़ा दूर चला जाएगा, 25 सेंटीमीटर जो नियर पॉइंट था उससे ज़्यादा दूर चला गया इसका नियर पॉइंट, 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा दूर की चीज़ों को देख सकता है। अब 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा दूर पे न्यूज़पेपर अगर इतनी दूर पे रख के पढ़ने की कोशिश करेंगे तो पढ़ सकते हैं क्या?
नहीं पढ़ सकते हैं ना। न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए तो नज़दीक लाना ही पड़ेगा। मोबाइल में मैसेज आया उसको पढ़ने के लिए तो नज़दीक देखना पड़ेगा। मेरा वीडियो देखने के लिए तो मोबाइल को पास में ही रखना होगा ना। तो इस तरह के काम में चश्मे की जरूरत होती है। किसको? Hypermetropia जिन लोगों को होता है उन लोगों। तो such a person has to keep reading material much beyond 25 centimeter from the eye for comfortable reading. तो अगर फॉन्ट साइज बड़ा होगा तब तो दूर रख के पढ़ सकते हैं, लेकिन फॉन्ट साइज अगर छोटा है तब तो नहीं पढ़ पाएंगे, पढ़ ही नहीं पाएंगे। This is because, ऐसा क्यों होगा? Light rays from the close by object are focused at a point behind the retina. अब हम लोग इसमें क्या करते थे, नियर पॉइंट के केस में क्या होता था, इमेज हमारी बोलते थे हम लोग फोकस पे आ गई है, या between the focus and the lens पे इमेज आ गई है, इसका इमेज बन जाता था रेटिना पे। लेकिन अब रेटिना के पीछे बन रही है, रेटिना के पीछे इमेज बन रही है इस तरह के केसेस में। दो कारण फिर से हो सकते हैं इसके, वही दोनों कारण, या तो फोकल लेंथ बढ़ गया है, आई के लेंस का फोकल लेंथ बहुत ज़्यादा हो गया है, लेंस पतले हो गए हैं, फोकल लेंथ बढ़ते बढ़ते चला गया है। हमने देखा था ना, थिक लेंस अगर होगा, कर्वेचर ज़्यादा होगा अगर, तो फोकस कम होगा, कर्वेचर कम होते चले जाएगा, फोकस बढ़ता चला जाएगा। तो एक कारण तो हो सकता है कि फोकस ज़्यादा बड़ा हो गया है, या दूसरा आई बॉल ही छोटा हो गया है। दोनों ही का सिचुएशंस में बात तो वही होनी है कि इमेज फोकस पे बननी है और फोकस रेटिना पे नहीं है, फोकस रेटिना से आगे है। देखो जो डायग्राम्स देख रहे थे हम लोग, ये नियर पॉइंट था, ये नियर पॉइंट था, यहां से जब लाइट आती है तो इमेज फोकस पे बन जाता है, रेटिना पे बन जाता है, और रेटिना और फोकस दोनों कोइंसाइड करता है नॉर्मल आई में। लेकिन ये नियर पॉइंट जो आई का है यह 25 सेंटीमीटर नहीं रह गया, ये ज़्यादा हो गया है। ज़्यादा हो गया है का मतलब यह फोकल लेंथ बढ़ चुका है, इसका फोकल लेंथ बढ़ चुका है, आईज का लेंस का फोकल लेंथ ज़्यादा हो चुका है, है ना। तो यदि यदि एक्चुअल 25 सेंटीमीटर पे इमेज को रख दिया जाए, यदि एक्चुअल 25 सेंटीमीटर पे ऑब्जेक्ट को रख दिया जाए तो इमेज बन जाता है यहाँ पीछे, इमेज बन जाते है यहाँ पे। क्यों? आई लेंस पतले हो चुके हैं, फोकस ज़्यादा हो गया है, है ना, आई लेंस ज़्यादा पतला हो चुका है, इसका फोकस यहाँ तक पहुंच गया है। या दूसरा कारण हो सकता है कि आई लेंस को एक्चुअली ऐसा होना चाहिए था, लेकिन आई लेंस, आई बॉल ही छोटा हो गया है, या तो ये फोकस बढ़ गया है या आई बॉल छोटा हो गया है, दोनों ही, दोनों में जो भी होगा, दोनों यहाँ पे कोइंसाइड कर रहे थे, या तो ये फोकस को आगे बढ़ा दो या इस आई बॉल को पीछे ले आओ, दोनों सिचुएशन में बात तो वही होनी है, इमेज रेटिना से पीछे बन जाएगा। तो इस हालत में क्या करते हैं, एक कॉन्केव लेंस लगाते हैं, कॉन्केव लेंस लगाते हैं और फिर उसको आराम से रेटिना पे इमेज बन जाती है। ठीक है, तो defect can be use, uh, corrected by using a convex lens. Convex lens क्यों लगेगा समझ में आ रहा है ना? यदि ऑब्जेक्ट यहाँ पे होता तो सही इमेज बन जाती, लेकिन ऑब्जेक्ट है यहाँ पे, कॉन्वेक्स लेंस क्या करता है, लाइट रेस को कॉन्वेक्स लेंस थोड़ा सा कर्व कर देगा सेंटर की तरफ, है ना, कर्व कर देगा थोड़ा सा सेंटर की तरफ, तो उसके बाद लगेगा अपेरेंट पोजीशन आ जाएगा एंड पे। तो eye glasses with converging lens provide additional focusing power required for the formation of image on the retina. ठीक है, तो कॉन्केव लेंस से Hypermetropia सॉल्व हो जाता है, कॉन्वेक्स लेंस, सॉरी उल्टा बोल दिया, कॉन्वेक्स लेंस से Hypermetropia सॉल्व हो जाता है, कॉन्केव लेंस से Myopia सॉल्व हो जाता है। दो आई की प्रॉब्लम्स थी, दोनों एक दूसरे से अपोजिट है, दोनों का सॉल्यूशंस लेंस लगना है, एक दूसरे से अपोजिट लेंस लग जाना है। एक और प्रॉब्लम आती है आई में, वो क्या होता है, Presbyopia. Presbyopia क्या होता है? Power of accommodation of eye usually decreases with ageing. Age के साथ सारी पावर कम होते रहती है, चलने चलने फिरने की शक्ति कम हो जाती है, बोलने की शक्ति कम हो जाती है, सुनना कम हो जाता है, दिखना कम हो जाता है, सब कुछ कम होते जाता है। तो उसी तरह से आईज का पावर ऑफ एकोमोडेशन भी कम हो जाता है। क्या होता है इसका पावर ऑफ एकोमोडेशन? याद करो हमने पढ़ा था, आई लेंस की थिकनेस को चेंज किया जाता है ताकि फोकस को एडजस्ट किया जा सके और दूर की चीज हो या पास की चीज हो, सभी का इमेज हमें चाहिए उसी रेटिना के ऊपर। तो अकॉर्डिंगली आई लेंस का पावर को कम या ज्यादा किया जाता है। जो आईज के अंदर लेंस है, जो उस लेंस की बात कर रहे हैं हम लोग, एक्सटर्नल चश्मे की बात नहीं कर रहे हैं। पावर ऑफ एकोमोडेशन याद है ना, कभी लेंस मोटा हो जाता है, कभी पतला हो जाता है, जैसे रिक्वायरमेंट हो लेंस की थिकनेस उस तरह की हो जाती है, अकॉर्डिंगली फोकल लेंथ उस तरह का हो जाता है और सारी चीजें हमें दिख जाती है। तो for most people power of accommodation कम जब हो जाता है, पावर ऑफ एकोमोडेशन कम हो गया, क्या होगा, नियर पॉइंट थोड़ा दूर चला जाएगा, नियर पॉइंट थोड़ा ज्यादा दूर चला गया और नियर पॉइंट दूर चला गया तो पास की चीजों को ठीक से नहीं देख पाते हैं। This defect is called presbyopia. Okay, तो यहाँ पे हम लोग Hypermetropia में हमने बात की थी कि आई बॉल छोटा हो जाता है, लेकिन इसमें अब प्रेस्बायोपिया में क्या हो रहा है, पावर ऑफ एकोमोडेशन कम हो जा रहा है, मसल्स की पावर कम हो रही है। It arises due to gradual weakening of ciliary muscles. Eyes में सीलियरी मसल्स भी थे, याद आ रहा है? डायग्राम देखना होगा फिर से क्या। This arises due to gradual weakening of ciliary muscles of the eye and diminishing flexibility of the eye lens. याद करो पावर ऑफ एकोमोडेशन एक बार फिर से देख लो, कहाँ है power of accommodation. The ability of the eye lens to adjust its focal length is called accommodation. याद आ रहा है? या जब लेंस पतले हो जाते हैं, इन्फिनिटी की चीजों को जब देखना होता है, लेंस बहुत पतले हो जाते हैं, फोकस बहुत <clears throat> focal length बढ़ जाता है और इमेज रेटिना पे बनती है। और जब नजदीक की चीजों को देखना होता है तो ये ऑब्जेक्ट फोकस पे आ जाती है, ऑब्जेक्ट फोकस पे आ जाती है और इसकी इमेज बनेगी अब इन्फिनिटी पे। जब फोकस पे हम लोग इमेज ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो इमेज इन्फिनिटी पे बनती है ना, तो रेटिना पे फिर से इमेज बन जाती है। मतलब इसका फोकल लेंथ अब कम हो चुका है, फोकल लेंथ इसका बहुत कम हो चुका है, रेटिना इन्फिनिटी पे पहुंच गया है। ओके, यही पावर कम हो जा रहा है। Myopia देख चुके थे, Hypermetropia भी देख चुके थे हम लोग, प्रेस्बायोपिया में थे। सिलियरी मसल्स की पावर कम हो गई है, आई लेंस की फ्लेक्सिबिलिटी कम हो गई है, फोकस, फोकल लेंथ अब बहुत ज्यादा एडजस्ट नहीं कर पा रहा है। Sometimes a person may suffer from both myopia and hypermetropia, दोनों एक साथ भी हो जाता है, ना नजदीक की चीज देख पा रहे हैं ना दूर की चीज देख पा रहे हैं, बीच की चीज थोड़ी थोड़ी देख पाते हैं। इस तरह के लोगों को चाहिए क्या, बाईफोकल लेंथ। बाईफोकल मतलब जिसका फोकस दो अलग अलग फोकस है, मतलब एक फोकल पॉइंट नहीं है, दो अलग अलग फोकल पॉइंट। ऐसा कैसे, ऐसा कैसे हो सकता है? कैसे हो सकता है एक लेंस का फोकस दो अलग अलग कैसे हो सकता है? बाईफोकल। सिंपल सॉल्यूशन है, देखो इसमें दो अलग अलग लेंस लग जाते हैं, कॉन्वेक्स और कॉनकेव। किन्हीं किन्हीं के स्पेक्टिकल्स में देखा है ना, चश्मा बीच में से लेंस कट रहता है, ऊपर एक अलग लेंस है, नीचे एक अलग लेंस है। ये होता है बाईफोकल लेंस।
The upper portion consist of concave lens, it facilitates distant vision. Concave lens से दूर की चीजें देखते थे तो ऊपर में कॉन्केव लेंस लगा देते हैं और नीचे में कॉन्वेक्स लेंस लगा देते हैं कुछ पढ़ने के लिए। जब पढ़ना होता है हम लोग को तो कुछ ऐसे रख के पढ़ते हैं ना, तो आई लेंस के स्पेक्टेकल्स के नीचे की चीजों से, नीचे के पार्ट से देखना है, और जब दूर देखते हैं तो आगे देखना है तो ऊपर के पार्ट से देखना होता है स्पेक्स के। तो इसी दोनों को यूज करके सेम स्पेक्टिकल्स में दो लेंस या दो अलग-अलग फोकस का लेंथ लगा, लेंस लग जाता है। और क्या, आजकल तो बहुत सारा डेवलपमेंट हो चुका है। It is possible to correct refractive defects of contact with contact lens और थ्रू सर्जिकल इन्वेंशंस। लेजर सर्जरी से भी ठीक हो जाता है या कॉन्टैक्ट लेंस पे चिपका देते हैं आंख में, छोटे से लेंस आके आंख में लग जाते हैं। दोनों ही तरीके से <clears throat> हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। तीन डिफेक्ट्स थे आई के, Myopia, Hypermetropia, Presbyopia. तीनों क्लियर है। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं हम लोग। अगली टॉपिक हमारे पास है refraction of light through a prism. पिछले चैप्टर में हम लोग रिफ्लेक्ट, रिफ्रैक्शन थ्रू लेंस देख चुके हैं। रिफ्रैक्शन थ्रू स्लैब तो बहुत सिंपल था, अब आया है रिफ्रैक्शन थ्रू अ प्रिज्म। क्या होता है ये? रेक्टेंगुलर स्लैब पहले याद करो, उससे कंपेयर करेंगे फिर प्रिज्म को हम लोग। स्लैब में क्या होता था, parallel rays refracting surface, for parallel refracting surfaces as in a glass slab, emergent rays parallel to the incident ray. Emergent ray जो होती थी इंसिडेंट रे से बिल्कुल पैरेलल निकल जाती थी, थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट हो जाता था उसमें। However it is slightly displaced laterally, है ना। यदि हम्म, इसी के ऊपर मैं ड्रॉ कर देता हूँ एक रफ स्केच। ये ग्लास स्लैब था, है अगर मान लो ये ग्लास स्लैब है, इसमें एक लाइट रे इस तरह से आती है, थोड़ा सा टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड हो जाती है पहले, फिर वापस away from the normal bend हो जाती है। तो ये लाइट रे, एमर्जेंट रे और इंसिडेंट रे, ये दोनों जो हैं ये दोनों पैरेलल रहती हैं, लेकिन थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट हो जाता है इस तरह से, ये है ना, दोनों रेस पैरेलल हैं लेकिन थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट हो गया है। ऐसा होता था प्रिज्म, ग्लास स्लैब में, लेकिन प्रिज्म में क्या होगा? Eraser please. प्रिज्म में क्या होगा? प्रिज्म में ऐसा तो नहीं होगा, कुछ और होगा। क्या होता है प्रिज्म में? चलो उसी को तो देखना है हमें। Consider a triangular glass prism, it has two triangular bases and three rectangular lateral surfaces. कैसा हुआ ये शेप?
ये होता है प्रिज्म। एक ये ट्रायंगल रहती है इस तरह के, एक ट्रायंगल है और ट्रायंगल थोड़ा सा मोटा हो गया है। जनरली जैसे पेपर का ट्रायंगल कट कर लेते हैं, वैसे एक थिक ग्लास में से ट्रायंगल को कट कर लेते हैं, तो इसको हम लोग प्रिज्म बोलते हैं। तो इसमें देखो ये वाला सरफेस की बात करें तो ये तो रेक्टेंगल होगा ना, देखो ये रेक्टेंगल है इस तरह से, ये सरफेस रेक्टेंगल है। सिमिलरली इस ये वाला सरफेस भी रेक्टेंगल होगा और ये नीचे वाला सरफेस भी रेक्टेंगल होगा। फ्रंट सरफेस, ये वाला सरफेस और इसके ठीक पीछे वाला सरफेस, ये दोनों ट्रायंगुलर है, ट्रायंगुलर प्रिज्म, इसलिए इसको ट्रायंगुलर प्रिज्म बोलते हैं। तो क्या है हमारे पास, three triangular base, two triangular base है और थ्री रेक्टेंगुलर लेटरल सरफेस है। मतलब प्रिज्म को इस ट्रायंगुलर बेस के ऊपर रखते हैं, इस बेस के ऊपर रखते हैं, ठीक है। अगर इस रेक्टेंगल के ऊपर रखेंगे तब तो ये ग्लास स्लैब बन जाएगा ना, रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब हो जाएगा अगर इस फेस के ऊपर रख देंगे तो। प्रिज्म से हमें काम करना है तो ट्रायंगुलर साइड से रखना पड़ता है। क्या डिफरेंस होता है, ट्रायंगल साइड से रखो या रेक्टेंगल साइड से रखो, दोनों में क्या अंतर पड़ जाता है, काफी कुछ अंतर हो जाता है। These surfaces are inclined to each other. Refracting surface हमारे पास दो हैं यहाँ पे, अब देखो refracting surface, eraser please, yes. इसमें अब हम लोग रिफ्रैक्ट कराएंगे अगर, तो एक बार इस फेस पे रिफ्रैक्ट होगा, एक बार इस फेस पे रिफ्रैक्ट होगा, दो फेस पे रिफ्रैक्ट हो रहा है और दोनों के बीच में एक एंगल है, ये वाली एंगल, ये एंगल, या अगर इस फेस पे और इस फेस पे रिफ्रैक्ट करोगे तो ये एंगल है। किसी भी दो फेस पे रिफ्रैक्ट कराएंगे तो एक एंगल है। तो क्या है, the angle between two lateral faces is called angle of the prism. Prism में एक एंगल होती है, ग्लास स्लैब में रिफ्रैक्शन में हमें कोई एंगल की जरूरत नहीं थी। चलो अगले वीडियो में हम लोग एक्चुअली रिफ्रैक्ट करवा के देखेंगे। Bye bye.